So guys hello and welcome to the channel. और गाइज बेसिकली इस वीडियो में बात करने वाले हैं ज़ेंसार टेक्नोलॉजी के बारे में। It is a MNC and guys if you are looking for a job in IT sector and if you are a 21 या 20 pass out then this video is for you. Okay, तो let's talk about guys off-drive campus Zensar. As you know guys कि Zensar is a multinational company, इसके offices all over the you know globe है, वर्ल्ड है। लाइक इन्होंने लाइक मेंशन भी कर रखा है like Mexico, South Africa, USA, UK, India, इन सारी कम you know countries में इनके ऑफिसेस हैं। तो इट्स अ MNC. तो एंड गाइज बेसिकली ये रोल जो आपको इसमें मिलने वाला है वो जूनियर सॉफ्टवेयर इंजीनियर का रोल मिलने वाला है, ठीक है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है जो इसका सीटीसी है होने वाला है वो आपका फोर एल पी ए है सीटीसी, ठीक है। That is a very important guys because कि most of the multinational company जो एक बेसिक you know CTC है वो 3.5 है, ये आपको 4.4 एल पी ए दे रही है। That is a good thing. Eligibility criteria, तो बेसिकली एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में यहाँ पे सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आ जाता है आपका बी या Btech अगर आप कंप्लीटेड हैं, ठीक है, then you are eligible. अगर बी Btech नहीं है, अगर आप MCA या एमसीएस भी किए हुए हैं तो you are eligible and pass out in the year 20 and 21 में होना चाहिए, ठीक है। Next throughout college throughout minimum 60% you know tenth and twelve में आपका जो होना चाहिए वो 60% होना चाहिए। अगर 60% से कम है तो you are not eligible. Next guys ये 24 into work model, sorry 24 into seven work model के बारे में बताया है इन्होंने, ठीक है, जो कि हर कंपनी का रहता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ वर्क लोकेशन, तो work location basically Zensar west location Pune, Hyderabad, Bengaluru और any client location in India. तो एज you know guys Zensar भी एक क्या है, सर्विस बेस्ड कंपनी है, तो इनके पास भी क्लाइंट होते हैं। तो लाइक मेनली आपका पुणे, हैदराबाद, बेंगलुरु ये तीन लोकेशन होने वाला है। इसके अलावा मे बी आपको अलग लोकेशन पे भी भेजा जा सकता है, because कि ये अगर क्लाइंट का रिक्वायरमेंट होगा कि क्लाइंट आप जिस क्लाइंट के लिए वर्क करने वाले हो आफ्टर सिलेक्शन, तो उनका खुद के ऑफिस में जाने का, तो आप आपको वहाँ भी भेजा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट स्किल रिक्वायरमेंट में बहुत ही बेसिक चीज़ है, ठीक है, like you should have a good communication skill and interpersonal skill, these are the basic thing जो कि हर IT company का रिक्वायरमेंट होता है। तो इसको आप पढ़ लेना, बहुत ही बेसिक चीज़ है, you can apply. Selection process में बेसिकली आपका online assessment test followed by the discussion and the HR interview. Okay, तो ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट होगा, एचआर इंटरव्यू होगा, ठीक है, टेक्निकल इंटरव्यू होगा, उसके बाद एचआर इंटरव्यू होगा। Then selected candidate are expected to join in February 22, ठीक है, तो फरवरी 22 में अगर आप ज्वाइन कर सकते हैं देन यू शुड अप्लाई. तो गाइज नाउ बात कर लेते हैं आपको इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो जस्ट रजिस्टर नाउ बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही गाइज रजिस्टर नाउ बटन पे आप क्लिक कीजिएगा, इस तरीके से साइन अप का बटन आपका ओपन हो जाएगा। होप सो अगर आप पहले रजिस्टर्ड नहीं किए होंगे तो आपको साइन अप कर लेना है, अदरवाइज आप पहले से रजिस्टर्ड हो गए तो आप जस्ट अप्लाई कर देना एंड डिटेल्स फिल कर देना। तो कैसे फिल करना है वो मैं बात कर लेता हूँ। तो लाइक यहाँ पे मैं एग्जाम्पल के तौर पर test at the rate Gmail dot com एक जीमेल ले लिया हूँ, नाम इंटर कर दिया हूँ, ठीक है। तो नाम यहाँ पे भी, नाम भी मैं चेंज कर देता हूँ, लेट सपोज कुमार, ठीक है। And next mobile number is that is very important. तो लेट सपोज यहाँ पे मैं टेस्ट मोबाइल नंबर यहाँ पे इंटर कर देता हूँ, ठीक है। I don't know कि ये मोबाइल नंबर किसका है, बस जस्ट मैं रैंडम चीज़ें डाल रहा हूँ, ठीक है, और कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। तो गाइस जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक कीजिएगा इस तरीके से आपका ओपन हो जाएगा। Okay, thank you for enrolling with Zensar and please complete profile. तो यहाँ पे आपको सारे डिटेल्स भर देना है, लाइक करंट लोकेशन क्या है, करंट सिटी क्या है, उसके बाद आपका करंट एड्रेस क्या है, pin code, permanent address and current address दोनों सेम चूज कर सकते हैं इस पर क्लिक करके, ताकि आपको सेम चीज़ you know नहीं भरना पड़ेगा। डिफरेंट है तो आप डिफरेंट चूज कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट आपका टेंथ का डिटेल्स मांगता है एंड नेक्स्ट ट्वेल्व का, अगर ट्वेल्व के इक्विवेलेंट आप डिप्लोमा किए हैं तो डिप्लोमा का डिटेल्स दे सकते हैं। उसके अलावा आपको ग्रेजुएशन का डिटेल्स मैंडेटरी है। Okay, and next post graduation अगर आप मास्टर वगैरह कहीं से परसुइंग कर रहे हैं, ओके, किए हुए हैं, and if you have done also then you can choose, otherwise ये ऑप्शनल है, आप नहीं किए हो तो नो, यहाँ पे नो सेलेक्ट कर लेना है। उसके अलावा नेक्स्ट जो पूछता है यहाँ पे have you have you undertake any technical courses, तो अगर कहीं से आप कोई कोर्सेज वगैरह किए हो तो यहाँ पे येस पे क्लिक करना एंड उस कोर्सेज का नाम रख देना, इंस्टीट्यूट का नाम एंड ट्रेनिंग ईयर, कितना ड्यूरेशन था वो सारा कुछ दे देना। होप सो कि इंटर्नशिप वगैरह किए हो तो वो भी दे सकते हो, ठीक है। अदरवाइज यहाँ पे अगर नहीं किए हो तो नो पे क्लिक करना। एंड नेक्स्ट आपके पास कोई सर्टिफिकेशन वगैरह है तो अगर है आपके पास, लाइक कहीं से भी किए हो, यूडमी वगैरह से भी चलेगा या कोर्सेरा वगैरह से भी कहीं से किए हो तो उसका डिटेल्स you know fill कर सकते हो यहाँ पे। अदरवाइज यहाँ पे भी नो सेलेक्ट करना। एंड नेक्स्ट पैन नंबर आपका इंपॉर्टेंट है, पैन नंबर आपको रियल पैन नंबर देना है। उसके बाद आपका सोर्स में आपका डायरेक्ट एप्लीकेशन या ये कुछ भी चूज कर सकते हो, लाइक आप यूट्यूब से आपको पता चल रहा है तो आप डायरेक्ट एप्लीकेशन या फिर लिंक्डइन वगैरह चूज कर सकते हो, ये कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है। तो मैं लिंक्डइन चूज कर लेता हूँ। Are you pursuing sorry are you presently working, अगर वर्किंग में हो तो यस, अदरवाइज नो। वर्किंग में है तो नोटिस पीरियड कितना डेज का है वो आप दे सकते हो, अदरवाइज नो पर क्लिक करना। Do you have laptop, yes, यहाँ पे यस चूज कर लेना अगर आपके पास है तो, बिकॉज कि ये जो आपका असेसमेंट लेने वाले हैं उसके लिए ये लैपटॉप के बारे में पूछ रहे हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे प्रोसेसर वगैरह, तो प्रोसेसर नॉर्मली सिस्टम में देख के अपना और रैम कितना है वो सारा कुछ यहाँ पे भर फिल कर देना, ओके। अदरवाइज यहाँ पे अगर लैपटॉप नहीं है आपके पास तो नो सेलेक्ट कर सकते हो। आई वुड सजेस्ट कि यस करना, ठीक है, कि यार Btech कर रहे हो तो ऑब्वियसली आपके पास होगा laptop. And do you do have a broadband connection, तो ये मैंडेटरी नहीं है, ज़रूरी नहीं है, ब्रॉडबैंड कनेक्शन नहीं है फिर भी चलेगा, तो अगर है आपके पास तो यस करना, अदरवाइज ब्रॉडबैंड ब्रॉडबैंड का स्पीड इस इन्होंने पूछ रखा है तो दे देना, अदरवाइज यहाँ पे भी नो करना। एंड जस्ट कंसेंट पे I agree पे क्लिक करना एंड सेव एंड कंटिन्यू कर देना, यस। तो गाइज यहाँ पे बेसिक्स मैंने सारा डिटेल्स भरा नहीं, तो जैसे ही आप सबमिट करेंगे उसके बाद एक और स्टेप आएगा जिसमें आपको आ, कुछ तीन डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने बोला जाएगा, जिसमें एक फोटोग्राफ होगा, सेकंड आपका रिज्यूमे होगा एंड थर्ड आपका होगा you know PAN card, ठीक है। तो ये सारा डिटेल्स आप फिल कर देना एंड फिल कर दोगे and now you have applied. तो होप सो नेक्स्ट जैसे ही आपका प्रोफाइल सिलेक्शन होता है, आपका रिज्यूमे सिलेक्शन होता है, उसके अकॉर्डिंग आपका टेक्निकल असेसमेंट का मेल आएगा। एंड देन आफ्टर अगर आप टेक्निकल असेसमेंट को क्लियर करते हैं देन आपका बेसिकली आपका एक टेक्निकल डिस्कशन राउंड यानी टेक्निकल टीआर इंटरव्यू होगा, then HR interview and then you will be able to grab this opportunity. तो होप सो गाइज ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। अगर गाइज वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। एंड ऐसे ही वीडियो पाने के लिए, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो अगर चैनल पे नए आए हो तो, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि इस तरीके का अपडेट मैं देते रहता हूँ, ठीक है। एंड uh, साथ ही साथ जो Telegram ग्रुप है, लिंक डिस्क्रिप्शन में सारा कुछ दिया हुआ है, वो ज्वाइन कर लेना बिकॉज कि वहाँ पे भी मैं चीज़ें अपडेट करते रहता हूँ। तो होप सो ये चीज़ें आपके लिए हेल्पफुल रहा हो, तो हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ शेयर कर देना एंड इवन शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ जो you know IT sector में जॉब देख रहे हैं, ढूंढ रहे हैं और उनको ये सारी चीज़ें नहीं पता है, उनको नहीं आइडिया है कि कहाँ से अप्लाई करते हैं। इवन I know कि जो टीयर थर्ड कॉलेज के स्टूडेंट होते हैं उनको नहीं पता होता है, सो uh, उन तक ज़रूर शेयर कर देना ताकि उनका भी हेल्प हेल्प हो जाए एंड चैनल के बारे में भी बता सकते हो। Thank you so much guys, तब तक के लिए stay safe and bye bye, have a nice day, bye bye.